बाबा कहते हैं कि मैं अपने ज़्यादातर बच्चों को रात भर जागते हुए देखता हूँ, वो सारी रात सोचते रहते हैं। सोच सोच कर तुम अपना स्वास्थ्य खराब कर लोगे। जब तक नींद पूरी ना होना तो शरीर में आलस बना रहता है, किसी काम को करने का मन नहीं करता। तो ऐसे तुम्हारे काम कहाँ सफल होंगे, तुम लक्ष्य तक कहाँ पहुंचोगे? स्वास्थ्य खराब हो तो आगे बढ़ने की हिम्मत बिल्कुल नहीं रहती। याद रखो, जिंदगी में असफलता एक चुनौती है। हर इंसान की जिंदगी में असफलता जरूर आती है। तुम असफलता को स्वीकार किया करो। जो कमी रह गई है ना उसे देखो और सुधार करो। सोचने से कुछ नहीं होने वाला। और तुम लोगों को ज़्यादा देखते हो, लोगों को देखोगे और सुनोगे तो हमेशा परेशान रहोगे। इसलिए सुनो सबकी, लेकिन करो हमेशा अपनी। मैं देखता हूँ मेरे कई बच्चे लक्ष्य पर आधे रास्ते में ही वापस आ जाते हैं, जबकि वो मंजिल तक पहुंचने वाले होते हैं। तुम अगर वापस लौटोगे, आधा रास्ता तो पार करना ही पड़ेगा। क्या पता तुम्हें मंजिल तक पहुंचने के लिए सिर्फ थोड़ा सा ही रास्ता पार करना हो। कभी-कभी मेरे बच्चे, जीवन में अकेलापन बहुत जरूरी होता है। तुम सोचते हो कि मुझे ये लोग छोड़ गए, मुझे वो लोग छोड़ गए और दुखी होते रहते हो। अकेलापन बहुत जरूरी है, क्योंकि यहाँ तुम्हारी मुलाकात तुमसे और ईश्वर से होगी। और जब ईश्वर से मुलाकात होगी ना, तो तुम्हारी जिंदगी में खुशियां आ जाएंगी। जिंदगी बहुत खूबसूरत है मेरे बच्चे, बस नजरिया बदलने की जरूरत है। देखने का इरादा सही होना तो हर मुश्किल आसान लगती है। कोई भी कार्य करते समय अपने आप को करता ना जानकर अभिमान अहंकार से परे होकर कार्य करोगे तो तुम्हारी सफलता निश्चिंत है। जिंदगी में कभी भी निराश मत होना, क्योंकि जहां दुखों की भीड़ ठहरी होती है ना, वहां ही थोड़ी दूर आगे खुशियों की उम्मीदें भी होती हैं। और दुख सुख तो कर्मों के अनुसार होते हैं। सुख दुख हमारे कर्म फल हैं। अच्छे कर्मों का उदय होता है तो हमारे जीवन में सुख की बहार आती है, और बुरे कर्मों का उदय होता है तो जीवन में दुखों की बहार चलती है। हर इंसान की जिंदगी में दुख जरूर आते हैं। तुम्हें लगता है कि वो इंसान खुश है, उसके पास बहुत खुशियां हैं, क्या पता उसके अंदर बहुत दुख हो। दुख आते हैं ना, तो ये देखा करो कि किस वजह से दुख आए, क्या कमियां मतलब दूर करने की जरूरत है। मन को विचलित ना किया करो, दुखों का समाधान सोचा करो। और जब तुम मुझे अपने साथ रखोगे, अपने मन को स्वच्छ बनाओगे और ईश्वर की ओर निहारोगे, तो इंद्रियां सहज और स्वाभाविक रूप से तुम्हारे वश में आ जाएंगी। मैं हमेशा तुम्हारे साथ हूं, बस मुझ पर विश्वास बनाए रखो, तुम मंजिल तक जरूर पहुंचोगे।